हेलो नमस्कार दोस्तों, Target Seeker में आप सभी का स्वागत है। हम आपके लिए लेके आए हैं एक प्रैक्टिस सेट जो जीके जीएस का होगा, जिसमें हिंदी भी होगी और आपके लिए जो पेट, यूपी पुलिस और एसएससी इन सभी में आने वाले जो प्रश्न होते हैं उनकी श्रेणी के हम प्रश्न लेके आए हैं। इनमें आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। 2023 में होने वाले पेट की परीक्षा, यूपी पुलिस की परीक्षा और अन्य जितनी भी परीक्षाएँ हैं जो प्रदेश स्तर के वनडे एग्जाम्स होते हैं, उनमें आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाले प्रश्न लेके आए हैं। इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए हमारे साथ में बने रहिए, देखिए पीडीएफ भी आपके लिए उपलब्ध कराया जाएगा यदि आप कमेंट करोगे तो। तो आइए हम अपने पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है। हमारा पहला प्रश्न है कि पके हुए टमाटर का रंग किसकी उपस्थिति के कारण लाल होता है। जो टमाटर होता है पकने के कारण लाल हो जाता है, ठीक है ना। पकने से पहले वह हरे रंग का होता है, लेकिन पकने पर वह लाल रंग का हो जाता है। तो इसका सही उत्तर बताना है आपको। सही उत्तर क्या है इसका? देखिए आपका ये प्रश्न है, इसमें पहला ऑप्शन दिया हुआ है क्लोरोफिल के कारण, दूसरा है कैरोटीनॉइड के कारण, तीसरा है इंसुलिन के कारण और चौथा है विटामिन के कारण। तो देखिए जो क्लोरोफिल होता है इसके कारण पेड़ों की जो पत्तियां होती हैं उसका रंग हरा होता है, ठीक है ना। हमारा दूसरा ऑप्शन है कैरोटीनॉइड, जो इस प्रश्न का सही उत्तर है, ठीक है, यही इस प्रश्न का सही उत्तर है। अच्छा ये देखिए तीसरा जो ऑप्शन है इंसुलिन के कारण। तो इंसुलिन क्या होता है? ये एक हार्मोन होता है, मानव शरीर में हार्मोन पाया जाता है, जिसके कारण आ, कमी हो जाए इसकी मानव शरीर में तो क्या हो जाता है, शुगर की बीमारी हो जाती है, शुगर का लेवल बढ़ने लग जाता है, यानी डायबिटीज हो जाती है उस व्यक्ति को, ठीक है ना। तो चौथा है हमारा विटामिन के कारण। तो विटामिन क्या होता है, जिसके जिसके बिना हमारे शरीर के विभिन्न अंग रोगों से ग्रस्त हो जाएंगे, तो इसलिए ये हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। तो टमाटर में कौन सा विटामिन पाया जाता है? टमाटर में पाया जाता है सी, ठीक है ना, विटामिन सी पाया जाता है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है?
हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव किसने रखी थी? इसका जो सही उत्तर है वह आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर क्या है ये बताइए। ऑप्शन देखिए, Vasco da Gama, Dalhousie, Albuquerque, Almeida. तो इनमें से बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखिए, वास्को डी गामा जो था यह भारत में चौदह सौ अठानवे में, चौदह सौ अठानवे ईस्वी में भारत आया था, ठीक है, और भारत के दक्षिणी हिस्से में आया था ये, ठीक है ना। कहाँ पर आया था? दक्षिण में। ये पुर्तगाल का निवासी था और पुर्तगाल से चल कर के यहाँ पर आया था। तो जो बंदरगाह था उस बंदरगाह का नाम क्या था? कालीकट बंदरगाह। डलहौजी, ये डलहौजी जो था इसने कई प्रशासनिक सुधार किए और रेल चलाई इस, यहाँ पर मुंबई से थाने के बीच में जो प्रथम रेल चली थी ये डलहौजी की ही देन थी, ठीक है। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? अल्बुकर्क। क्या है? अल्बुकर्क। इसका पूरा नाम क्या था? अल्फांसो डी अल्बुकर्क, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि मेमोरी जो होती है कंप्यूटर की, जिसमें डाटा स्टोर किया जाता है, उसकी सबसे छोटी इकाई क्या होती है? यानी जो मेमोरी होती है उसे नापने की जो सबसे छोटी इकाई होती है उसके बारे में बताना है, ठीक है ना। तो बताइए इनमें से कौन सा उत्तर सही है। हमारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है हमारा जीबी, दूसरा ऑप्शन है बिट, तीसरा ऑप्शन है बाइट और चौथा ऑप्शन है केबी। तो देखिए सबसे छोटी इकाई होती है बिट, ठीक है। आठ बिट मिलकर, आठ बिट मिलकर के एक बाइट बनाते हैं। एक हज़ार चौबीस बाइट मिलकर के एक केबी बनाते हैं। केबी मतलब एक किलोबाइट। और एक हज़ार चौबीस जो केबी मिलती हैं उनको मिलाकर के एक एमबी बनती है, यानी एक मेगाबाइट। और एक हज़ार चौबीस एम बी मिलकर के एक जीबी बनती है, जिसे गीगाबाइट कहते हैं। एक हज़ार चौबीस जी बी मिलकर के एक टीबी मिल बनती है, एक टेराबाइट। और एक हज़ार चौबीस टीबी मिलकर के एक पीबी बनती है, ठीक है ना।
चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है हमारा कि इनमें से किसने हिंदू महासभा का गठन किया था? हिंदू महासभा का गठन किसने किया था ये आपको बताना है। तेज बहादुर सप्रू ने, मदन मोहन मालवीय ने, सुभाष चंद्र बोस ने या भगत सिंह ने। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखिए, जो तेज बहादुर जो सप्रू थे, इन्होंने लिबरल पार्टी की स्थापना की थी। किसकी? इंडियन लिबरल पार्टी की। ठीक है, किसके साथ में मिलकर के की थी? एम आर जयकर के साथ में और सुरेंद्रनाथ बनर्जी के साथ में। ये उस पार्टी के एक नेता थे। ठीक है, संस्थापक कौन थे वास्तव में? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। और हमारा जो तीसरा ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने किसकी स्थापना की थी? इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी और आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी। आज़ाद हिंद फौज कब बनाई थी? 1942 में, 1942 में। और जो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी वह कब की थी? उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ उनतालीस में। और ये हमारे जो अन्य तीसरे भगत सिंह जी बचे हैं, इन्होंने किसकी स्थापना की थी? इन्होंने नौजवान सभा की स्थापना की थी। कब? 1926 में। दूसरी एक और चीज़ की इन्होंने स्थापना की थी 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी इन्होंने। तो इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर क्या है ये आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है मदन मोहन मालवीय। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अच्छा देखिए, जो मदन मोहन मालवीय हैं इनको महामना के नाम से भी जाना जाता है। और इन्होंने कब स्थापना की थी इसकी? 1915 में। कब की थी? 1915 में। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल में कौन सी फल, फसल बोई जाती है? ऑप्शंस दिए हुए हैं, धान की, गेहूं की, मूंगफली या सोयाबीन की फसल बोई जाती है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? तो देखिए, जो धान की फसल है यह सबसे अधिक पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में, बंगाल, ठीक है। और मूंगफली है ये सर्वाधिक गुजरात में, गुजरात, ठीक है। और जो सोयाबीन है, सोयाबीन कहाँ पर होती है? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में, ठीक है। मध्य प्रदेश में भी होती है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है गेहूं, ठीक है। क्या उत्तर है? गेहूं। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
हमारे अगले प्रश्न में पूछा गया है कि लोहा प्लस क्रोमियम प्लस निकेल के मिश्रण से कौन सी मिश्र धातु बनाई जाती है? यानी इन तीनों को जब आ, मिश्र धातु के रूप में प्रयोग किया जाता है तो कौन सी मिश्र धातु बनती है? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं घन मेटल, स्टेनलेस स्टील, पीतल या नकली सोना। तो इनमें से बताना है कि कौन सी धातु इनके मिश्रण से बनाई जाती है। ठीक है, देखिए जो गन मेटल होता है, गन मेटल जो होता है इसमें कौन कौन सी जो धातुएं होती हैं वो मिलाई जाती हैं। तो एक तो होता है तांबा सी यू यानी कॉपर, दूसरा होता है टिन यानी एस एन, ठीक है, और तीसरा होता है जस्ता जेड एन, ठीक है, जिंक जिसे बोलते हैं, इससे गन मेटल बनता है। ठीक है, अच्छा पीतल जो होता है, पीतल में क्या होता है? कॉपर यानी सी you plus zinc यानी जेड एन, ठीक है। और जो नकली सोना होता है, नकली सोना जो होता है उसे बनाने के लिए क्या क्या मिलाया जाता है? तांबा यानी कॉपर और एल्यूमिनियम, ठीक है, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, ठीक है। और इसे रोल्ड गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? स्टेनलेस स्टील, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि इनमें से किसको काला सोना के नाम से भी जाना जाता है? जो काला सोना कहा जाता है इनमें से किसे कहा जाता है? हमारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, काजल है, कोयला है, पेट्रोलियम है या पीतल है। तो देखिए पहला ऑप्शन है काजल, ये हमारा सही उत्तर नहीं है। कोयला है, ये भी हमारा सही उत्तर नहीं है। इसका सही उत्तर क्या है? पेट्रोलियम, ठीक है। क्या है सही उत्तर? पेट्रोलियम। पेट्रोलियम को काले सोने के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है? देखिए इनमें से किसका संबंध पीली क्रांति से है? बताना है। पीली क्रांति जो हुई थी उससे किसका संबंध है इनमें से? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं तिल तिलहन उत्पादन, टमाटर उत्पादन, उर्वरक उत्पादन और खाद्यान्न उत्पादन। तो बताइए इनमें से सही उत्तर क्या है? तो देखिए टमाटर उत्पादन का संबंध किससे है? लाल क्रांति से। लाल क्रांति, लाल क्रांति, ये लाल क्रांति एक और चीज के लिए जानी जाती है, क्या है? मांस का उत्पादन। चौथा ऑप्शन है हमारा खाद्यान्न उत्पादन, तो इसको क्या नाम दिया? हरित क्रांति, हरित क्रांति।
ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? तिलहन उत्पादन। जो विभिन्न प्रकार के तेलों का उत्पादन किया जाता है, जैसे सोयाबीन है और अन्य प्रकार के अन्य भी तेल हैं, सूरजमुखी है, तिल, तिल का तेल है, इस प्रकार से कई प्रकार के जो तेल उपलब्ध किए जाते हैं बाज़ार में खाने के लिए, जो खाद्य तेल होते हैं उनके उत्पादन के लिए, तिलहन उत्पादन के लिए पीली क्रांति लाई गई थी। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी भाषाएँ दर्ज हैं? जो भारतीय संविधान है उसमें वर्तमान में कितनी भाषाएँ लिखी हुई हैं, यानी उपलब्ध हैं, संवैधानिक दर्जा दिया गया है उनको, तो कितनी भाषाएँ ये आपको बताना है। हमारे ऑप्शंस दिए हुए हैं 22 भाषाएँ, 15 भाषाएँ, 10 भाषाएँ या 20 भाषाएँ। तो इसका सही उत्तर है 22 भाषाएँ। क्या है ऑप्शन सही? 22 भाषाएँ। ठीक है। अच्छा देखिए, जो हमारा मूल संविधान था, मूल संविधान में कितनी भाषाएँ थीं? 14 भाषाएँ मूल संविधान में थीं। अच्छा, ये भाषाएँ जो हैं संविधान में किस अनुसूची के अंतर्गत आती हैं? तो वो है आठवीं, आठवीं अनुसूची, अनुसूची। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि पोलियो नामक जो बीमारी होती है वह किसके कारण होती है? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं, विषाणु के कारण, जीवाणु के कारण, कृमि के कारण या कवक के कारण। तो यह आपको बताना है कि किसके कारण पोलियो नामक बीमारी होती है। तो देखिए, जो जीवाणु होता है, ठीक है ना, जीवाणु के कारण कौन-कौन सी बीमारियाँ होती हैं ये देख लीजिए। ये है प्लेग है, प्लेग, हैजा, प्लेग, हैजा और निमोनिया, निमोनिया। ठीक है, प्लेग, हैजा, निमोनिया, इसी प्रकार की और भी बीमारी होती है इससे। और कृमि से पेट में जो कीड़े पड़ जाते हैं उन्हें कृमि कहा जाता है। ठीक है, पेट में दर्द है, बच्चों में कुपोषण है और खून की कमी है शरीर में, मंद बुद्धि है, ठीक है, एनीमिया रोग है, तो ये हो जाते हैं कृमि के कारण। इसी प्रकार से कवक के का, कवक के भी रोग हो जाते हैं, त्वचा संबंधी रोग हैं, ठीक है, या बालों का गंजापन, नाखून संबंधी रोग, इस प्रकार के कई रोग हो जाते हैं।
ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या है? विषाणु के कारण। किसके कारण? विषाणु के कारण, क्योंकि पोलियो क्या है? एक वायरस है, और वायरस को हिंदी में क्या कहते हैं? विषाणु। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसके अध्ययन को पेट्रोलॉजी कहा जाता है? ये आपको बताना है कि पेट्रोलॉजी किसका अध्ययन है? फसलों का अध्ययन, चट्टानों का अध्ययन, जल का अध्ययन या पर्वतों का अध्ययन। तो बताइए इनमें से किसका अध्ययन पेट्रोलॉजी कहा जाता है? तो देखिए, जो फसलों का अध्ययन होता है उसे क्या कहा जाता है? एग्रोनॉमी, एग्रो एग्रोनॉमी, ठीक है, फसलों के अध्ययन को एग्रोनॉमी कहते हैं। और जो जल का अध्ययन होता है इसको हाइड्रोलॉजी कहा जाता है, हाइड्रो हाइड्रोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। और जो पर्वतों का अध्ययन होता है तो पर्वतों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ओरोलॉजी, ओरो ओरोलॉजी लॉजी, लॉजी, ठीक है, ओरोलॉजी। तो इसका सही उत्तर क्या है? चट्टानों का अध्ययन। पेट्रोलॉजी क्या कहा जाता है? चट्टानों का अध्ययन। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि सुधा जो शब्द है उसका सही विलोम शब्द क्या होगा? आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, अमृत है, गरल है, वारी है और मधु है। तो देखिए, जो सुधा शब्द है इसका अर्थ क्या होता है ये जानिए पहले तो। तो सुधा का सही अर्थ होता है अमृत, ठीक है, अमृत इसका पर्यायवाची है। और अमृत का ठीक उल्टा क्या होता है? विष होता है। अब आपको इनमें से देखना होगा कि विष का पर्यायवाची कौन है। तो देखिए, वारि का अर्थ होता है पानी, ठीक है, पानी, जल, अम्ब, नीर, ठीक है। और मधु का अर्थ क्या होता है? शहद, शहद, ठीक है, मीठा, या अमृत के परिप्रेक्ष्य में भी मधु को लगा दिया जाता है। तो इसका सही क्या उत्तर होगा? गरल। गरल माने विष, जहर, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि इनमें से किस आयोग का वर्णन संविधान में नहीं किया गया है। जो यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं उन ऑप्शंस को देखिए। संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग और नीति आयोग। देखिए, जो संघ लोक सेवा आयोग है इसे यूपीएससी के नाम से भी जाना जाता है, यूपीएससी, ठीक है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है। और ये राज्य में और केंद्र में दोनों अलग-अलग होते हैं। एक स्टेट यूपीएससी होता है और एक सेंट्रल पीसी यूपीएससी होता है, ठीक है। और इसका वर्णन कौन से अनुच्छेद में है? 315 में, 315 में, अनुच्छेद 315 में इसका वर्णन किया गया है। आइए अगला देखते हैं। हमारा अगला जो ऑप्शन दिया हुआ है इसका सही उत्तर क्या है? जो वित्त आयोग है, वित्त आयोग का वर्णन कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो 280 में, 280 में वित्त आयोग का वर्णन किया गया है। और जो निर्वाचन आयोग है इसका जो वर्णन किया गया है ये 324 में, तीन सौ, तीन सौ चौबीस में, ठीक है। और इससे आगे चुनाव कैसे कराने, आगे की प्रक्रिया वगैरह वो सब कुछ वगैरह वगैरह सब बताया है उन 329 तक, ठीक है। और जो नीति आयोग है, नीति आयोग की जो स्थापना हुई है अभी मोदी सरकार के आगमन के बाद में हुई है, ठीक है। तो इसका पहले नाम क्या था? वो था योजना आयोग, ठीक है। नीति आयोग का पहले क्या नाम था? योजना आयोग। वर्तमान इसके जो सीईओ हैं, सीईओ परमेश्वरन, परमेश्वरन, ठीक है, अय्यर, अय्यर सुमन बेरी, सुमन बेरी, ठीक है। और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? स्वयं प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? नीति आयोग, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न पूछ रहा है कि जो साधारण नमक होता है वो क्या होता है? अम्ल होता है, क्षार होता है या लवण होता है? तो देखिए इसका निर्माण कैसे होता है? N A, N A plus और C L minus plus C L minus, ठीक है। इन दोनों के योग से नमक का निर्माण होता है। तो जब पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों मिलते हैं तो क्या बन जाता है? न्यूट्रल बन जाता है। यानी अम्ल और क्षारीय प्रवृत्ति वाले जो दोनों आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है? लवण बनता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? लवण। आइए अगले प्रश्न में चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि देश में मेंथा का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य में होता है? मेंथा एक फसल होती है, इसे पिपरमेंट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो इसका उत्पादन सबसे अधिक किस राज्य में होता है भारत में? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में या पंजाब में। तो इसका सही उत्तर है हमारा उत्तर प्रदेश में, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, ये आपको बताना है। तो 12 जनवरी है, 22 अप्रैल है, 21 सितंबर है या 21 जून है। इनमें से कौन सा उत्तर सही है ये आपको बताना है। तो देखिए, जो 12 जनवरी है, 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस, युवा दिवस, ठीक है, ठीक है। और हमारा जो 21 सितंबर है, 21 सितंबर को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय शांति दिवस, शांति दिवस। और 21 जून को आप सभी को पता ही होगा, 21 जून को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ठीक है, योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? 22 अप्रैल, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि जिसने गुरु से दीक्षा ली हो, इस वाक्यांश के लिए क्या शब्द, एक शब्द बताना है, क्या शब्द होगा वो, ठीक है ना। तो हमारे ऑप्शंस हैं विद्वान, शिक्षित, दीक्षित या विद्यार्थी। इनमें से कौन सा उत्तर सही है? तो जिसने दीक्षा ली हो गुरु से, वो क्या कहलाता है? दीक्षित, ठीक है। और जो विद्या चाहता हो, ठीक है, विद्या धन अर्थी, विद्या चाहता हो, विद्या ग्रहण करना चाहता हो, वो क्या कहलाता है? विद्यार्थी। शिक्षित, जिसने शिक्षा, शिक्षा ग्रहण कर ली हो वह शिक्षित। और विद्वान जो विद्यावान है, ठीक है ना, जिसने विद्या ग्रहण की है वह विद्वान है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जा, प्रयोग किए जाते हैं उन्हें कहा जाता है, देखिए, विशेष है, विशेषण है, सर्वनाम है या क्रिया है। इन चारों ऑप्शंस में से क्या सही है ये आपको बताना है। तो जो क्रिया, जो क्रिया होती है वो क्या करती है? किसी भी व्यक्ति या वस्तु आदि के जो मोशन होता है, ठीक है, चलना फिरना, बात करना, जो कुछ भी होता है, जो काम किया जाता है उसे क्रिया के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। ठीक है, और जो विशेषण होता है वह संज्ञा और सर्वनाम के गुणों और दोषों का वर्णन करता है। ठीक है, और जो विशेष्य होता है इसे संज्ञा या सर्वनाम के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा हमारा सर्वनाम। ठीक है, क्या होगा? सर्वनाम। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि किन व्यंजनों को जोड़ने पर क्ष अक्षर बनता है? आपको तो बताइए, आपको बताना है इनमें से कौन सा सही होगा। देखिए, आधा का प्लस सा, ये सा जो है ये कैसे बना हुआ है? आधा सा प्लस अ, तब जाकर ये पूरा सा बना है। इसी प्रकार से ये अन्य जो हैं ये भी इसी प्रकार से बने हुए हैं जो पूरे पूरे हैं। तो इनमें कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? तो हमारा सही उत्तर क्या है? ऑप्शन दो। ठीक है, क प्लस जो सा होता है इसके मेल से क्ष बनता है। ठीक है ना, आधा का और पूरा स, इसके मेल से क्ष अक्षर बनता है। अब आपको एक प्रश्न बना बताना है कि जो लौकिक शब्द होता है उसका विलोम शब्द क्या होता है। इसके लिए आपके ऑप्शंस हैं परलोक, इंद्रलोक, सांसारिक या अलौकिक। इनमें से कौन सा उत्तर सही है ये आपको बताना है। और हमारे अगले प्रश्न जो श्रृंखला है उस तक इंतज़ार कीजिए। अगले दिन वह प्रश्न श्रृंखला आपके समक्ष उपलब्ध करा, करा दी जाएगी। अगली वीडियो आपके लिए कल आएगी, इसलिए हमारे साथ में बने रहिए। और जो पेट का एग्ज़ाम जल्दी ही होने वाला है, उसके फॉर्म आ चुके हैं, पेपर आने वाला है, पेपर जल्दी ही होता है इसका। और अब तो स्तर कठिन होता जा रहा है, जल्दी से जल्दी अपने अपने पेट के फॉर्म भर दीजिए। ठीक है, हमारी अन्य कक्षाएँ भी पहले से कुछ वीडियो रिकॉर्डेड हैं, तो उन रिकॉर्डेड क्लासेज को आप देख लीजिए, जिनमें हिंदी, गणित और रीजनिंग की प्लेलिस्ट बने हुए हैं। उन प्लेलिस्ट्स को आप पूरे के पूरे देख लीजिए, बहुत काम आने वाले हैं आपके। ठीक है ना। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ में। आने वाली कक्षाएं जिनमें रीजनिंग की प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं और जीके जीएस के चल रहे हैं, हिंदी भी आपके लिए साथ ही साथ लाया जा रहा है। इनको देखते रहिए, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद और काम के सौदाएँ हैं ये। तो बने रहिए हमारे साथ में। अगर परीक्षा पास करनी है तो पढ़ना तो पड़ेगा, ठीक है, इसलिए लगे रहिए। हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार, जय हिंद।